कभी-कभी Next.js application में आप लोग चाहोगे कि यार मेरा एक कंपोनेंट है, इसकी एक CSS है, मैं इस कंपोनेंट में ये वाली CSS यूज़ करूंगा और इस कंपोनेंट में ये वाली CSS यूज़ करूंगा। तो अगर मैं एक कंपोनेंट में एक CSS और दूसरे कंपोनेंट में दूसरी CSS इस्तेमाल करना चाहता हूँ Next.js के अंदर, ये मैं कैसे करूँगा, ये आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। क्या स्ट्रैटेजी रहेगी ये काम करने की और क्यों ये काम मैं करना चाहूँगा एट द फर्स्ट प्लेस। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और इन सारे क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। Let's get started with this video.
तो यार हम लोगों ने कई चीज़ें देखी हैं अभी तक, ठीक है। हम लोगों ने कहा कि यार चलो हेड टैग इस तरह से चेंज किया जा सकता है Next.js की मदद से। हमने कहा यार इमेज को ऑप्टिमाइज़ कर लो। आज हम लोग देखेंगे CSS, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। HTML, CSS, JavaScript से ही वेबसाइट बनती है और CSS को किस तरह से मैनेज करेगी Next.js, ये एक बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेगी इस फ्रेमवर्क की पॉपुलैरिटी पर, ठीक है। तो जो CSS manage करने का तरीका है Next.js का, वो काफ़ी अमेजिंग है। और मैं यहाँ पर ओपन विद कोड पर क्लिक करके आप लोगों को दिखाता हूँ कि मेरे कहने का क्या मतलब है। याद है मैंने आप लोगों से कहा था कि यार रुक जाओ, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। अब वो वक्त आ गया है, हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं। Class name is equal to styles dot container, ये जो लिखा हुआ है ये क्या कर रहा है। जब हम इंपोर्ट कर रहे हैं किसी भी CSS को इस तरह से, हम कैसे कर सकते हैं, एक CSS file से हम इस तरह से इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं। यार देखो JavaScript इंपोर्ट तो आपको आता होगा, लेकिन चल क्या रहा है यहाँ पर, ये इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। देखो यार Next.js के अंदर क्या होता है कि आप Component Level CSS को इस्तेमाल कर सकते हो। Home dot module dot C S S जहाँ पर आप लोग को अगर दिख रहा है तो इसके अंदर हमने सिंपल एक CSS फाइल डाली हुई है, ठीक है। कोई नई चीज़ नहीं है, बड़े आराम से जो CSS हम लोग लिखा करते थे वो हमने लिख दिया है यहाँ पर। अब आप लोग एक चीज़ यहाँ पर ध्यान से देखो कि home dot module dot C S S हमने लिखा है। कहने का मतलब है कि हम होम मॉड्यूल के लिए ये CSS लिख रहे हैं, यानी कि index dot J S के लिए ये लिख रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखो कि हमने इसको इंपोर्ट कर लिया स्टाइल्स फ्रॉम ये, ठीक है, जो भी इसका फाइल पाथ है। अब जो Next.js होता है वो इंपोर्टिंग को JavaScript मॉड्यूल्स की इंपोर्टिंग्स के बियॉन्ड लेके जाता है। इंपोर्टिंग के कॉन्सेप्ट को यहाँ पर Next.js ने थोड़ा बहुत मॉडिफाई किया है, कुछ इस तरह से समझ लो। हम इस तरह से यहाँ पर स्टाइल्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। मैंने ये स्टाइल इंपोर्ट किया, अब स्टाइल्स एक ऑब्जेक्ट बन चुका है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, रुको, कंसोल डॉट लॉग स्टाइल्स करके, ठीक है। क्या सर्वर चल रहा है? चलना तो चाहिए यार, नहीं चल रहा है तो यार ये थीम ऐसा है ना कि दिखता नहीं है यहाँ पर कि क्या चीज़ कहाँ पर है। मैं यार्न डेव कर लेता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल क्लिक करूँगा और आप लोगों को कंसोल दिखाता हूँ। और आप लोग यहाँ पर देखो एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है और यहाँ पर देखो क्या क्या प्रिंट हो रहा है। कार्ड में मुझे ये देखने को मिल रहा है, कोड की है वैल्यू ये है, कंटेनर की है वैल्यू ये है, डिस्क्रिप्शन की है वैल्यू ये है। ये चल क्या रहा है यहाँ पर, home underscore card underscore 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 L P L one, L P L one क्या है ये, मैं आपको बताता हूँ ये सब चीज़ें क्या चल क्या रहा है यहाँ पर, ठीक है। जब हम इंपोर्ट करते हैं CSS फाइल को, मॉड्यूल जो कि कहलाता है Next.js के अंदर, तब एक ऑब्जेक्ट बना लिया जाता है यहाँ पर Next.js फाइल के अंदर, ठीक है। इस फाइल के अंदर Next.js के पेज के अंदर, ठीक है, Next.js के पेज के अंदर एक ऑब्जेक्ट बना दिया जाता है जिसकी कीज़ होती हैं ये क्लासेस, जितनी भी क्लासेस हमारी CSS के अंदर है, और वैल्यू होती है एक यूनिक वैल्यू, एक ऐसी यूनिक वैल्यू जो कि कोलाइड नहीं करेगी। ज़रा इमेजिन करो कि आप लोगों ने कहीं और से CSS आप लेकर आते हो और उसके अंदर भी आपने डॉट मेन को यहाँ पर डिफाइन कर दिया, आपने कह दिया मिन हाइट अस्सी वी एच, फ्लेक्स आपने चेंज कर दी प्रॉपर्टी, डिस्प्ले आपने ब्लॉक कर दिया मान लो, ठीक है। अब जब मेन यूज़ होगी तो कौन सी वाली मेन यूज़ होगी, इसकी होगी या फिर एक दूसरी फाइल जो कि आपने इंक्लूड करी है जिसके अंदर चेंज्ड वैल्यूज़ हैं उसकी होगी। तो इस चीज़ से बचने के लिए यहाँ पर मॉड्यूल डॉट CSS या फिर CSS मॉड्यूल्स जिसे कहते हैं वो बनाए जाते हैं, ठीक है। अब समझना मैं यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इसको कमेंट आउट करूँगा। अब आप लोग देखो, जब मैं class name is equal to styles dot container करता हूँ तो behind the scenes next J S एक जादू चलाता है और उस जादू में वो क्या करता है, वो कहता है चलो ठीक है, तुम्हारे स्टाइल्स कहाँ से आ रहा है, अच्छा ये वाली CSS फाइल से आ रहा है, जाता है यहाँ पर, और तुमने क्योंकि स्टाइल्स डॉट कंटेनर बोला है इसलिए वो क्या करेगा, ये सारी की सारी चीज़ें जो कि CSS प्रॉपर्टीज़ हैं उनको अप्लाई कर देगा। तो स्टाइल्स डॉट कंटेनर ये CSS प्रॉपर्टीज़ अप्लाई कर देगा, ठीक है। अब क्योंकि Next.js के पास एक जिम्मेदारी है कि कोलिजन ना हो, कोलिजन का क्या मतलब है, मान लो मेरे पास एक home one dot module dot C S S होता, ध्यान से सुनना, मान लो मेरे पास एक home one dot module dot C S S होता और दूसरा home two dot module dot C S S होता, दोनों में मैंने कंटेनर डिफाइन किया हुआ है, एक में मैंने कंटेनर को कर दिया बी जी रेड मान लो, ठीक है। अरे यार कर ही लेते हैं ना, इतनी टेंशन हम कहाँ लेते हैं, इतनी टेंशन कौन पालता है यार। Home dot module dot C S S, ठीक है, मैं इसको होम वन कर देता हूँ, एक को मैं होम टू कर दूंगा, ठीक है। ये लो, एक को मैंने होम वन कर दिया और यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट करूँगा, कहाँ है स्टाइल्स मेरा, होम वन कर दिया, होम वन के अंदर अभी डालते हैं होम, उप्स, मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको होम टू कर दूंगा और देखना यहाँ पर क्या मतलब समझ में आएगा, मैं मुंह से बता दूंगा ना तो वो मज़ा नहीं आएगा वो, ठीक है। और मुझे भी एज एन इंस्ट्रक्टर मज़ा नहीं आएगा यार, आपको गया क्या कह के चला गया, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लिखूंगा डॉट कॉन, ठीक है, डॉट कॉन लिखूंगा और मैं यहाँ पर बैकग्राउंड कलर को कर दूंगा रेड, ठीक है, रेड, ठीक है, बैकग्राउंड रेड। और यहाँ पर क्या करूँगा, बैकग्राउंड येलो कर दूंगा। तो मैं सब कुछ कॉपी करूँगा और यहाँ पर येलो कर दूंगा, ठीक है। अब आप बताओ कि अगर मैं इंपोर्ट करता हूँ इनको, control D control D, styles one, styles two, home one, home two, ठीक है। अब ध्यान से देखो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, जो मेरा नैव बार है, मैं कहूँगा class name is equal to, मैं ज़रा यहाँ पर क्या करूँगा, या ब्लॉक्स में ले लेते हैं, यहाँ पर class name is equal to जो ब्लॉक्स मैंने यहाँ पर इस तरह से लिखा है, मैं क्या करूँगा, class name is equal to blogs मैंने लिखा है, मैं class name is equal to blogs ना लिख कर अगर कुछ इस तरह का काम करूँ, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को किस तरह के काम की बात कर रहा हूँ। मैं कहूँ कहाँ गया मेरा स्टाइल्स वन, ठीक है, styles one dot blog sorry dot con, ठीक है। अगर मैं ये क्लास नेम इसको दे दूँ तब क्या होगा, तब क्या बैकग्राउंड कलर होगा, आप लोग बताओ गेस करके। रेड होगा ऑब्वियसली यार, स्टाइल्स वन में रेड है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर class name is equal to मैंने लिखा है स्टाइल वन डॉट कॉन, अगर मैं इसको स्टाइल्स टू डॉट कॉन कर दूँ तब क्या होगा, तब येलो हो जाएगा। तो मैं चूज कर सकता हूँ फ्रॉम वेराइटी ऑफ स्टाइल्स। अब आप एक बात बताओ, जब ये रेंडर होगी, ये चीज़ जब रेंडर होगी जो कि मैं अभी आपको दिखा ही रहा हूँ, वहाँ पर क्या class name is equal to con लिखा होगा? नहीं लिखा होगा। क्यों नहीं लिखा होगा? क्योंकि जो Next.js है वो बहुत क्लेवर है। वो क्या करेगी, उसे पता है होम टू अंडरस्कोर कॉन लिख दूंगा अगर तो कोलिजन हो सकता है, इसलिए वो क्या करेगी, एक सेफ स्ट्रिंग यहाँ से एक सेफ यूनिक स्ट्रिंग लगा देगी यहाँ पर। और ये Next.js की जिम्मेदारी है, ये स्ट्रिंग हमेशा यूनिक होगी, कभी भी कोलाइड नहीं करेगी। समझ रहे हो आप मेरी बात को मैं क्या कह रहा हूँ? यानी कि दिक्कत कब होती, होम टू अंडरस्कोर कॉन अगर मैं लिख देता तो कब दिक्कत होती? दिक्कत तब होती जब मैं मल्टीपल स्टाइल्स यूज़ करता। मैं आपको दिखाता हूँ मेरे कहने का क्या मतलब है। अब आप लोग यहाँ पर देखो, मैंने लिखा class name is equal to styles two dot con. मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक टेम्पलेट लिटरल का इस्तेमाल करूँगा। मुझे पता है थोड़ा सा कहीं ना कहीं एडवांस भी नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ मैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा एडवांस जा रहा हूँ, ठीक है। और ये पूरा JavaScript है तो इसके लिए एक, एक करली ब्रैकेट, समझ लो। देखो ये, ये करली ब्रैकेट मैंने JavaScript के लिए लगाया, ये टेम्पलेट लिटरल के अंदर के वेरिएबल के लिए लगाया। मैं इसे कॉपी करूंगा और स्पेस देकर यहाँ पर स्टाइल्स वन डॉट कॉन और स्टाइल्स टू डॉट कॉन दोनों अप्लाई कर दूंगा। अब सेव करके मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखो home one underscore con underscore underscore G G Z J M भी आ गया और ये भी आ गया, दोनों आ गई, ठीक है। दोनों स्टाइल्स हमारे यहाँ पर आ चुके हैं। अब अगर कहीं और से होम वन अंडरस्कोर कॉन या होम वन या होम टू अंडरस्कोर कॉन आ रही है, अगर कहीं से भी home one underscore con class या home two underscore con class आ रही है, तो यहाँ पर ये नेम्स कोलाइड नहीं करेंगे, क्योंकि ये नेम्स Next.js ने ऑटोमेटिकली चेंज कर दिए हैं। समझ रहे हो आप लोग? तो मल्टीपल क्लासेस भी अप्लाई की जा सकती हैं और Next.js आपका बहुत ध्यान रखता है, बहुत अच्छी तरह से आप लोगों का ध्यान रखता है Next.js, उसको धन्यवाद ज़रूर कह देना। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा ना, ये यहाँ पर जो रायता फैलाया है मैंने, ज़रा इसको just for the source code मैं ये रहने दूंगा इस कमेंट को, और फ्यूचर में इस कमेंट को मैं हटा दूंगा, ठीक है। तो और ये मैं क्लास नेम ही हटा देता हूँ अभी यहाँ से, क्योंकि मुझे नहीं लगता यहाँ पर CSS अप्लाई हो भी रही है, ठीक है। हम करेंगे, आगे करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन अभी के लिए अप्लाई शायद नहीं हो रही है, तो मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा, ठीक है। और ये दोनों इंपोर्ट्स भी मैं हटाना चाहूँगा, अभी के लिए कमेंट आउट करूँगा, आने वाले वीडियोज़ में हटा दूंगा, ठीक है। और आप लोगों को सारा source code तो मिल ही रहा होगा गिटहब के थ्रू, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये मॉड्यूल्स को भी मैं डिलीट कर दूंगा बाद में, अभी के लिए रख लेता हूँ, अभी इस पर्टिकुलर कमिट में मैं डालूंगा। और अगर आपको Git नहीं आता तो कोई टेंशन नहीं है। और एक और बात जो बता रहा हूँ वो भी ध्यान से सुनना। देखो CSS किस तरह से काम कर रही है Next.js में, इसकी समझ होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आप लोग को ये पूरी की पूरी चीज़ ओवरवेलमिंग लग रही है, आप कह रहे हो यार ये क्या चल क्या रहा है, ये क्या चल रहा है, मुझे तो, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो मैं आपको बताता हूँ। आप स्टाइल्स को इस तरह से इंपोर्ट कर सकते हो।
और उसके बाद आपको सिंपली लिखना है स्टाइल्स डॉट, ठीक है, या फिर आपने यहाँ पर जो भी लिखा है वो डॉट, और उसके बाद क्लास का नाम आप डाल दो इस तरह से। आप इसको एज अ पैटर्न समझ जाओ, इसको एज अ टेम्पलेट देख लो किस तरह से यूज़ करना है और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। रुकना मत, लेकिन इस वजह से रुकना मत, ये मत सोचना कि यार ये तो मुझे आता ही नहीं है, मैं, मैं तो यहाँ से आगे बढ़ ही नहीं सकता, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि ये, ये जो कोलिजन हो रहा है वो क्यों नहीं होगा, और क्या आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा बहुत आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा था कि Next.js में जो चीज़ें इस तरह से बनाई गई हैं वो क्यों बनाई गई हैं, ठीक है, समझ रहे हो। और ज़्यादा कोई लंबी चौड़ी चीज़ नहीं है, ये सिंपली यहाँ पर जो home one underscore con underscore underscore करके जो ऐड करा था Next.js ने, वो बिहाइंड द सीन्स करा था। वो क्यों करा था और क्या करा था ये आपको जानने की ज़रूरत नहीं है Next.js को यूज़ करने के लिए। आप लोग Next.js को अभी भी सिंपली ये बात समझकर यूज़ कर सकते हैं कि स्टाइल्स को ऐसे इंपोर्ट करना है और ऐसे यूज़ करना है, दैट्स अबाउट इट, बस इतना सीखना है आपको। और इसके अलावा अगर आप लोगों को और चीज़ें समझ में आ गई तो वो बोनस है, ठीक है। Next.js को यूज़ करने के लिए सिर्फ इतना ही चाहिए, ये बात आप लोगों को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अभी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मुझे पता है ये सारी चीज़ें ओवरवेलमिंग लगेंगी और मेरी भी आदत है कि मैं कहीं ना कहीं डिटेल्स में चला जाता हूँ कभी-कभी। अ, अभी के लिए यहाँ पर देखो कि ये ब्लॉग कुछ इस तरह से दिख रहा है, हमने लिंक्स वगैरह बना दिए हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारा काम यहाँ पर बाकी है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों ने ये जो Playlist है इसको ज़रूर एक्सेस कर लिया होगा, इसको एक्सेस ज़रूर कर लेना और उसी के साथ साथ आप लोग इसको बुकमार्क कर लेना क्लिक करके, और यहाँ क्लिक करके सेव भी कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.